नमस्कार दोस्तों, study iq पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, अपने belt and road initiative को सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करने के बाद china अब एक और बड़ा कदम ले रहा है अपनी सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए और अपनी जो एक्सपेंशन है being an economic super power, जो अपनी एक्सपेंशन को तेज़ी से बढ़ाने के लिए जो अब नया कदम china के द्वारा लिया जा रहा है, that is the polar silk road. So polar silk road, जैसा कि आप नाम सुन के भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब जो है china ये दो बड़े-बड़े महासागरों को जोड़ने वाला है, जिसमें कि एक तरफ Atlantic ocean है, दूसरी तरफ Pacific ocean है। लेकिन इस बार ये वाला जो कनेक्शन होगा this will be going through the Arctic Ocean. तो ये काफ़ी ज़्यादा ओवर एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, लेकिन china ने अब इस बार अनाउंस कर दिया है कि हम इस बार polar silk road को भी अब इसके ऊपर काम शुरू करने वाले हैं। सो, इसी के बारे में कुछ कुछ डिटेल्स जो सामने आई हैं उसके बारे में आपके साथ चर्चा करेंगे। शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा कि अभी बहुत सारी डिटेल्स सामने नहीं आई हैं। अभी केवल ऐसा मान लीजिए कि केवल एक आइडिया के तौर पे china ने इसको सबमिट किया है, लेकिन जैसे ही कुछ और डिटेल्स सामने आती हैं we promise you कि हम आपके लिए वो वाली वीडियो भी study iq पर लेकर आएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना नहीं भूलें और इसके अलावा सोशल मीडिया पर भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ ऐप को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो you are missing out on a lot of good courses. तो इस पर्टिकुलर ऐप पे हमने आपकी UPSC परीक्षा को आसान करने के लिए एक कोर्स लॉन्च किया है। ये मैं बार-बार कहता हूँ, ये खास करके उन बच्चों के लिए कोर्स है जो कि पहली बार UPSC का पेपर दे रहे हैं। जो दूसरी तीसरी बार दे रहे हैं वो इसको ना बाय करें, आपको ज़्यादा फायदा नहीं होगा। लेकिन जो पहली बार दे रहे हैं उनके लिए it can be a game changer course, because ये हमने इसमें पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। ये किसी भी Test Series से ज़्यादा बेहतर साबित हो सकता है आपके लिए ये वाला कोर्स, राइट। सो देखिए, आपने I am sure इस पर्टिकुलर मैप को कई बार देखा होगा, अलग-अलग तरीकों से ये मैप दिखाया जाता है। ये जो है बेसिकली china का जो बहुत ही ambitious one belt one road project है, इसके भी कई सारे नाम सामने आए थे। 2013 में जब china ने इसका कोई नाम नहीं रखा था, उस टाइम पे इंडियन मीडिया ने इसको नाम देना शुरू किया था स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स। उसके बाद china ने खुद से नाम दिया 2015 में कि जी नहीं, इसका जो ऑफिशियल नेम है वो वन बेल्ट वन रोड है, जब उसको वन ओ बी ओ आर या ओ आर ओ बी कहने जाने लगा। उसके बाद china ने 2013 में कहा कि जी, सॉरी, 2016 में कहा कि जी नहीं, इसका ऑफिशियल नेम जो है वो belt and road initiative है। खैर, नाम को छोड़िए, बेसिकली हम इतना जानते हैं कि इस belt and road initiative में कुल मिला के दो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। एक तो जो है जिसको हम कहा जाता है silk road इकोनॉमिक बेल्ट या फिर एस आर ई बी, जो कि थ्रू लैंड जाती है, china से कनेक्ट करती है सीधा टू यूरोप। उसके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का पार्ट है वो बेसिकली यहाँ से स्टार्ट होता है और ये जाता है ऑलमोस्ट अनटिल अफ्रीका, और आगे जाके इसको ये यहाँ पर भी कनेक्ट करना चाहता है टू यूरोप। इसको कहा जाता है मैरीटाइम सिल्क रोड या फिर एम एस आर।
इसके बारे में हमने कई सारी वीडियो study iq पे बनाई हैं, I am sure आपने देखी भी होंगी। और अभी तक हम सभी जानते हैं कि इसमें कई सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि china ख़त्म कर चुका है। ऑब्वियसली china का एम ये भी था कि हम इंडिया के साथ भी इसमें कोलैबोरेशन करेंगे, लेकिन इंडिया ने इसमें बिल्कुल भी हाँ नहीं भरी है। So India is not on board with the belt and road initiative, इतनी बात हमें क्लियर है। लेकिन अब जो है china ने 2018 में ही असल में अपने एक वाइट पेपर के माध्यम से इस चीज़ की घोषणा कर दी थी कि हम अपने belt and road initiative को आर्कटिक रीजन में भी एक्सपैंड करना चाहते हैं, आर्कटिक रीजन में भी हम इसको बढ़ाना चाहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं रॉयटर्स की ये न्यूज़ आपके सामने है, China unveils vision for polar silk road across the Arctic. ये तीन साल पुरानी न्यूज़ है, 2018 जनवरी 26 की ये न्यूज़ है। तो आज लगभग तीन साल हो चुके हैं और अब china इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को आगे मूव करने की बात कर रहा है। उसी टाइम पे इन्होंने कहा था कि जैसे ही हम polar silk road को शुरू कर देंगे, इमीडिएटली हम जो हमारा मल्टी बिलियन डॉलर इनिशिएटिव है, belt and road initiative, उसके साथ इसको एकीकृत कर देंगे, उसके साथ इसको इंटीग्रेट कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे न्यूज़पेपर्स ने इसको कवर किया है। टाइम्स ऑफ इंडिया ये कह रहा है China to push for building polar silk road in the Arctic Ocean. यहाँ पर भी आप देख सकते हैं द हिंदू ने भी इसको एज इट इज कवर किया है, China to push for building polar silk road in the Arctic Ocean. ये न्यूज़ जस्ट कल परसों की न्यूज़ है जब ये सामने आई है। तो बेसिकली ये न्यूज़ असल में china में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़पेपर्स कवर कर रहे हैं, जिसके चलते इंडिया में भी अब इसको कवरेज मिल रही है। यहाँ पे एक बहुत ही ब्रीफ सा आइडिया आपको दिखाया गया है, एग्जैक्टली यही रूट फॉलो होगा या नहीं होगा, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन जो मोटा मोटा स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट्स हैं वो आप यहाँ पे ध्यान से देख लीजिए। It will be starting from the city of Dalian, जो कि china की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट सिटी है, और उसके बाद it will be going until the city of Rotterdam, जो कि नीदरलैंड्स का एक बहुत ही बड़ा शहर है और दुनिया के जाने माने पोर्ट्स में से भी माना जाता है। सो डालियान से लेकर ये रॉटरडैम तक जाएगा और इसका जो रूट जैसा कि आप देख सकते हैं ये रेड कलर की लाइन है, it will be crossing the entire northern pole. आप ऐसा मान लीजिए ऑलमोस्ट नॉर्दर्न पोल के थ्रू होते हुए जाएगा ये और Arctic ocean को क्रॉस करते हुए ये यहाँ पे Atlantic ओशन को मीट करेगा। तो ये आपकी Pacific ओशन है, ये आपकी Atlantic ओशन है और ये आपकी Arctic ओशन है। तो ये तीन बड़े ओशंस को ट्रेवर्स करते हुए Pacific ओशन से Atlantic ओशन को कनेक्ट करेगा। देखिए यहाँ पे कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले तो देखिए china ने इस प्रोस्पेक्ट की घोषणा अब क्यों करी। देखिए 2018 में इन्होंने अनाउंसमेंट तो कर दी थी कि हम करने वाले हैं, लेकिन इसको करने में इतना समय क्यों लगा? Actually China was waiting for climate change कि जैसे ही कुछ जलवायु परिवर्तन होगा, जैसे ही यहाँ पे बर्फ़ पिघलनी शुरू होगी, तभी जाके तो हम काम शुरू कर पाएंगे, राइट? बिकॉज Arctic ओशन आपको मालूम है कंप्लीटली स्नो लेडन है, वहाँ पर आपको प्रोजेक्ट्स करने शुरू करने काफ़ी मुश्किल हैं, इंजीनियरिंग काफ़ी मुश्किल लगती है, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा खर्चा भी आता है। तो जैसे जैसे आपका ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, वैसे वैसे जो Arctic ओशन के आइस कवर्ड पार्ट्स हैं वो यहाँ पे पिघलने शुरू हो रहे हैं। और इसी की वजह से चाइना ने अब फिर से अपने उस प्रोजेक्ट में एक तरह से रुचि दिखाई है कि हम जो polar silk road की बात लगभग तीन साल पहले कर रहे थे उसको हम फिर से उठाने वाले हैं। नाउ चाइना ने रिसेंटली, ये आपने सुना भी होगा, चाइना ने 30 अक्टूबर के आसपास की बात है और ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी जब चाइना ने अपना fourteenth five year plan follow किया था। जी हाँ, चाइना आज भी अपने फाइव ईयर प्लान के इनिशिएटिव्स को फॉलो करती है, अनलाइक इंडिया जिसने कि फाइव ईयर प्लान्स को निकालना बंद कर दिया है। और उसी टाइम पे चाइना ने ये कह दिया था कि हम polar silk road को बिल्ड करने वाले हैं और आज उसी चीज़ को फिर से दोहराया गया है कि China will be participating in two important projects. पहला प्रोजेक्ट है a pragmatic cooperation on the Arctic, ठीक है, and second project is the building of a polar silk road. ये वाली अनाउंसमेंट जो चाइना के ही द्वारा रन की जाने वाली न्यूज़ एजेंसी है जिनुआ, आपने ग्लोबल टाइम्स का नाम सुना होगा, उतनी ही फेमस और उतनी ही इंपॉर्टेंट एजेंसी है जिनुआ, जिसने कि इस अनाउंसमेंट को रिसेंटली किया है कि हमारा जो फोर्टीन्थ फाइव ईयर प्लान है, जो पंचवर्षीय योजना है चौदहवीं, उसका एक ड्राफ्ट आउटलाइन शेयर किया है और उसमें ये बताया गया है कि ये दो इंपॉर्टेंट प्लान्स हैं जो कि चाइना इस पर्टिकुलर साल में उठाने वाला है, इस पर्टिकुलर योजना में उठाने वाला है। नाउ ये दोनों के दोनों जो प्लान्स हैं ये असल में चाइना के नेशनल पीपल्स कांग्रेस को सबमिट करे गए हैं। नेशनल पीपल्स कांग्रेस क्या चीज़ है? ये जैसे भारत की पार्लियामेंट है, जैसे भारत का संसद है, उसी तरीके से चाइना की पार्लियामेंट का नाम है नेशनल पीपल्स कांग्रेस, ठीक है। National People's Congress, it is the highest organ of state power and the national legislature of China. इसमें लगभग उनतीस सौ अस्सी मेंबर्स हैं। ये दो हज़ार अठारह की बात है, आज हो सकता है सदस्य बढ़ गए हों, लेकिन 2980 सदस्यों के साथ ये दुनिया की सबसे बड़ी पार्लियामेंट्री बॉडी है, दुनिया का सबसे बड़ा विधायकी निकाय है, जो कि आपको कहीं पर भी नहीं देखने को मिलता है इतना बड़ा निकाय। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग is कि एनपीसी असल में साल में लगभग दो हफ्तों के लिए ही मिलता है, ठीक है, पूरे साल में। जैसे भारत की पार्लियामेंट तो काफ़ी बार मिलती रहती है, तीन चार सेशंस होते हैं, budget session, monsoon session, winter session and so on, लेकिन जो एनपीसी है पूरे साल में केवल और केवल दो हफ्तों के लिए मिलती है और कई सारे जो इंपॉर्टेंट कानून होते हैं वो इसी में पास करवा दिए जाते हैं और उसके बाद फिर उन पर काम होना शुरू हो जाता है। ऑल्सो एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ मेंशन करना चाहूँगा कि एनपीसी के सभी के सभी सदस्य जो हैं, जो भी इसमें मेंबरशिप्स लेते हैं, किसी को भी यहाँ पे सैलरी नहीं मिलती है। वो सभी के सभी पार्ट टाइम लेजिस्लेचर्स होते हैं जो कि अपनी सदस्यता केवल एनपीसी में उनका केवल सदस्य होता है, यानी कि उनको कोई सैलरी यहाँ पे नहीं मिलती है, ठीक है। इस चीज़ को केवल ध्यान रखिए अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। खैर, तो ये जो दो प्लान्स थे, ये दोनों के दोनों प्लान्स चाइना ने अपनी एनपीसी को पेश किए थे, जो कि अपना उनका एनुअल सेशन शुरू हुआ था अभी जस्ट फ्राइडे, यानी कि परसों की ये बात है। Coming to the polar silk road, इसकी जो डिटेल सामने आई हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, ये polar silk road, I told you it will be connecting the Atlantic and the Pacific oceans. It will cut across the centre of the Arctic Ocean, passing very closely to the North Pole.
अब सवाल ये आता है, आपने सुना होगा कि रशिया भी तो कई बार अपने जो ट्रांसशिपमेंट्स हैं वो आर्कटिक के थ्रू भेजता है, तो वो किस रास्ते से भेजता है? देखिए, दो एग्जिस्टिंग रूट्स हैं जो कि आज की डेट में Arctic ocean में चल रहे हैं, या फिर और आसानी से कहें तो नॉर्थ पोल के बिल्कुल नज़दीक में चल रहे हैं। ये दोनों एग्जिस्टिंग रूट्स बहुत ही सोच समझ के बनाए गए हैं, ये आज से नहीं कई सालों से एक्टिव हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट रूट है जो कि रशिया इस्तेमाल करता है उसका नाम है नॉर्दर्न सी रूट, और ये नॉर्दर्न सी रूट यहाँ पे योकोहामा से शुरू होते हुए रॉटरडैम तक जाता है। जापान भी इसका इस्तेमाल करता है और रशिया भी इसका इस्तेमाल करता है, ठीक है, प्राइमरीली। इसके बाद अगर हम थोड़ा सा लेफ्ट में आते हैं, यानी कि अगर यूएस और कनाडा के ऊपर का पार्ट देखते हैं तो ये वाले पार्ट को कनाडा, ग्रीनलैंड, डेनमार्क ऐसी कंट्रीज इस्तेमाल करती हैं और इस पैसेज को कहा जाता है नॉर्थ वेस्ट पैसेज। इवन जब यूएसए ने अलास्का को एक्वायर किया था उसके बाद यूएसए भी इस पर्टिकुलर रूट का इस्तेमाल करती है। तो ये दो एग्जिस्टिंग रूट्स हैं, लेकिन जो चाइना यहाँ पे बोल रहा है कि हम polar silk road बनाने वाले हैं, that is going to be the third route जो कि अब Arctic ocean के थ्रू क्रॉस करेगा और नॉर्थ पोल के बहुत ही नज़दीक से गुजरेगा। So this is going to be the third important route जो कि अब हमें Arctic ocean में देखने को मिलेगा। अब अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर रूट के चैलेंजेस और प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, देखिए कुछ कुछ इसमें ऑब्वियसली कई सारे फायदे हैं जो कि चाइना को देखने को मिल सकते हैं। पहली बात तो जो डिस्टेंस है वो काफ़ी हद तक कम हो सकता है अगर हम वैश्विक व्यापार की बात करें। जो ग्लोबल ट्रेड है, अभी क्या है कि चाइना को मान लीजिए यहाँ से इस पर्टिकुलर जगह से मान लीजिए यहाँ तक कुछ भेजना है तो उसको ये पूरा रूट फॉलो करना पड़ेगा। ये अगर आप डिस्टेंस मेजर कर लें तो ये काफ़ी ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू अगर चाइना ये रूट को फॉलो करेगी तो ये वाला डिस्टेंस उससे कम है। तो ऑब्वियसली खर्चा बचेगा, डिस्टेंस भी बचेगा, बट कई सारे चैलेंजेस भी हैं। सबसे पहला चैलेंज ये है कि ये वाला जो रास्ता है ये ऑलमोस्ट साल में ऐसा मान लीजिए लगभग दस महीने तो फ्रोज़न रहता है, जिसकी वजह से इसको ट्रेवर्स करना, इसके थ्रू बड़ी बड़ी शिप्स को निकालना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग is कि दो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रूट्स चल रहे हैं जो कि बहुत ही केयरफुली चूज़ किए गए हैं, बहुत ही केयरफुली बनाए गए हैं। आप उसके बाद एक तीसरा रास्ता बनाने की कोशिश कर रहे हैं, सो ऑब्वियसली चैलेंजिंग तो होगा ही, और जो एग्जिस्टिंग कंट्रीज़ हैं उनकी तरफ से रेजिस्टेंस भी आ सकता है जो कि चाइना को यहाँ पे फेस करना पड़ेगा। इसके बाद अगर बात करें, China is basically going through the Arctic Ocean, लेकिन अगर हम ध्यान से देखें चाइना एक आर्कटिक स्टेट नहीं है। आर्कटिक स्टेट किसे कहा जाता है? आर्कटिक स्टेट उसे कहा जाता है वो वाले देश जो कि आर्कटिक काउंसिल का हिस्सा हैं और वो वाले देश जिनका कोस्ट या फिर जिनका कुछ भी इलाका Arctic ocean के साथ टच करता है। Arctic ocean एक बहुत ही ऊंचे लेवल की इंटर गवर्नमेंटल फोरम है। इसके बारे में सवाल यूपीएससी बाय the way पूछ चुकी है, 2014 की बात है, याद रखिएगा। सो आर्कटिक काउंसिल का चाइना हिस्सा नहीं है उसके बावजूद चाइना आर्कटिक काउंसिल के थ्रू व्यापार करने की बात कर रही है। इवन दो चाइना को आर्कटिक काउंसिल में 2013 में ऑब्जर्वर मेंबर का स्टेटस दे दिया गया था, लेकिन काफ़ी मुश्किल होगा कि चाइना यहाँ पे जो आर्कटिक काउंसिल के मेंबर स्टेट्स हैं इनको पहले समझाए कि जी मैं ऑन बोर्ड आना चाहती हूँ और मैं यहाँ पे आर्कटिक के थ्रू अपनी शिप्स को भेजना चाहती हूँ। सो ये वाले आठ के आठ मेंबर्स के साथ चाइना के रिलेशंस अच्छे होने चाहिए, चाइना जो है इनको मना पाए, उसके बाद ही चाइना इस पर्टिकुलर चैलेंज को ख़त्म कर पाएगी। On a separate note I would like to tell you कि इंडिया को भी ऑब्जर्वर स्टेटस मिल गया था 2013 में और आई थिंक इसी वजह से यूपीएससी ने इसका सवाल भी पूछा था। अभी भी चैलेंजेस प्रॉस्पेक्ट्स खत्म नहीं हुए हैं। देखिए प्रॉस्पेक्ट्स जो हैं वो चाइना के लिए और भी हैं और इसीलिए चाइना काफ़ी ज़्यादा रुचि दिखा रहा है। दो बड़े प्रॉस्पेक्ट, सबसे पहली बात तो चाइना ने कुछ साल पहले की बात है, रशिया का जो बहुत ही बड़ा बहुत ही एम्बिशियस एलएनजी प्रोजेक्ट है, लिक्विफाइड नेचुरल गैस प्रोजेक्ट, जिसका नाम है यमाल प्रोजेक्ट, ये बिल्कुल यहाँ पे आप ऐसा मान लीजिए यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा Arctic ocean है। इसके साथ यहाँ पे रशिया और चाइना के बीच में एक पार्टनरशिप हुई थी जिसमें रशिया ने ये कहा था कि हम आपको एवरी ईयर चार million ton of LNG provide करने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं चाइना को ये भी है कि अगर हम यहाँ से अपनी शिप्स को भेजते हैं तो हमारा जो एलएनजी मंगवाने का खर्चा है, जो हमारे एसेट्स को प्रोटेक्ट करने का जो हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो भी थोड़ा सा आसान हो जाएगा। At the same time China ये भी सोच रही है कि केवल रशिया के साथ ही नहीं, हम Arctic ocean में अपने भी oil projects, gas projects, mineral resources को एक्सप्लोर करने के प्रोजेक्ट्स शुरू कर सकते हैं और हम फिशिंग और टूरिज्म जैसी चीज़ों को भी शुरू कर सकते हैं जिसके थ्रू चाइना को और फ़ायदा हो सकता है। सो ये सारे के सारे चैलेंजेस और प्रॉस्पेक्ट्स हैं जो कि फ़िलहाल नज़र आ रहे हैं regarding the polar silk road. ठीक है, डिटेल्स बहुत ज़्यादा सामने नहीं आई हैं, कुछ कुछ सामने आई हैं, लेकिन जैसे ही कुछ और सामने आएगा हम आपके सामने पेश करेंगे। जाने से पहले एक चीज़ आपको बोलना चाहूँगा, चाइना ने अपने पंचवर्षीय योजना में एक चीज़ को और क्लियर किया है कि उन्होंने कहा है कि हम आर्कटिक स्टेट्स के साथ जॉइंटली काम करेंगे, we will be respecting their traditions and cultures of the Arctic residents, including the indigenous peoples and conserving the natural environment. Now हम सभी जानते हैं इन्होंने belt and road initiative में कंट्रीज के साथ किस तरीके से सलूक किया है। इनफैक्ट इनका जो ऑल वेदर फ्रेंड है पाकिस्तान के साथ, हम उनको भी जानते हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान आज चाइना के तले लोन्स में दबा हुआ है। केवल चाइ केवल पाकिस्तान ही नहीं, इवन म्यांमार हुआ, इवन और भी कई सारे कंट्रीज़ हैं जो कि परेशान हैं। अफ्रीकन नेशन भी डेट ट्रैप में जा रहे हैं बिकॉज ऑफ चाइना। सो कह तो रहा है चाइना कि हम आर्कटिक स्टेट्स के साथ मिलकर काम करेंगे, लेकिन ये केवल समय ही बताएगा कि क्या वाकई में चाइना अपने polar silk road को बनाने में आर्कटिक स्टेट्स के साथ मिलकर काम करेगा या नहीं करेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.